नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के आठ जिलों में सुखाड़ तय। Jharkhand सरकार राहत फसल योजना के लिए पैकेज की घोषणा 15 अगस्त के बाद कभी भी कर सकती है। Hemant सरकार पूरी तरह से इस पर नजर बनाए हुई है। अब तक के प्राप्त आंकड़ों के अनुसार आठ जिलों का सुखाड़ घोषित होना तय है। इन जिलों में साहेबगंज, जामताड़ा, चतरा, पाकुड़, गोड्डा, पलामू, देवघर और गढ़वा शामिल है। इन सभी जिलों में 31 जुलाई तक सामान्य के मुकाबले 60 से चौहत्तर प्रतिशत तक कम बारिश हुई है। साथ ही फसलों की बुआई भी 33 प्रतिशत से कम होने की आशंका है। राज्य में 31 जुलाई तक धान की औसत बुआई 15, मक्का की छप्पन, दलहन की 33, तेलहन की 36 प्रतिशत और मोटे अनाज की बुआई 16 प्रतिशत ही हुई है। राज्य सरकार की नज़र अन्य जिलों पर भी बनी हुई है। बता दें, किसी जिले या क्षेत्र को सूखाग्रस्त घोषित करने के लिए सामान्य रूप से दो चीज़ों के आकलन का प्रावधान है। सबसे पहले यह देखा जाता है कि किस जिले में 31 जुलाई तक 50 प्रतिशत से कम बारिश हुई है। इसके बाद फसलों की बुआई को आधार बनाया गया है। बंगाल की खाड़ी में लो प्रेशर के कारण Jharkhand में अच्छी बारिश के आसार हैं। सात से दस अगस्त तक Jharkhand में अच्छी बारिश हो सकती है। मौसम केंद्र ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि आठ और नौ अगस्त को कहीं कहीं मेघ गर्जन के साथ भारी बारिश हो सकती है। मौसम केंद्र के प्रभारी अभिषेक आनंद के अनुसार एक लो प्रेशर बंगाल की खाड़ी में बन रहा है, इससे अच्छी बारिश की संभावना है। अभी तक करीब छियालीस फीसदी कम बारिश हुई है। Jharkhand में अगले कुछ दिनों में मानसून की स्थिति में सुधार हो सकता है। बंगाल की खाड़ी में एक निम्न दबाव का क्षेत्र बन रहा है, इसका असर Jharkhand के करीब करीब सभी जिलों में होगा। Jharkhand के सीएम व राज्यपाल ने नवनिर्वाचित उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ को दी बधाई। सीएम हेमंत सोरेन ने नवनिर्वाचित उपराष्ट्रपति को बधाई दी है। उन्होंने ट्वीट करते हुए पूरे Jharkhand और यहां के निवासियों की ओर से बधाई दी है। अपने ट्वीट में उन्होंने लिखा है, देश के उपराष्ट्रपति के रूप में नवनिर्वाचित जगदीप धनखड़ को अनेकों अनेक शुभकामनाएं और जोहार। समस्त Jharkhand वासियों की ओर से भी आपको हार्दिक बधाई व शुभकामनाएं। वहीं Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस ने भी उन्होंने बधाई दी है। उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा है कि देश के चौदहवें उपराष्ट्रपति पद के लिए निर्वाचित जगदीप धनखड़ को हार्दिक बधाई व शुभकामनाएं। आपके अनुभव का लाभ उच्च सदन राज्यसभा को निश्चित रूप से मिलेगा।
Jharkhand के पलास मार्ट में उपलब्ध है सखी मंडल की राखियाँ। रक्षाबंधन के मौके पर Jharkhand की सखी मंडल की महिलाएँ राखी बना रही है। रेशम के धागे से बनी राखी इस बार आकर्षक का केंद्र है। बता दें, Jharkhand state livelihood promotion society JSLPS ग्रामीण विकास विभाग की ओर से इन ग्रामीण महिलाओं को राखी बनाने का प्रशिक्षण दिया गया है। साथ ही इनके द्वारा निर्मित राखी की ब्रांडिंग और मार्केटिंग पलास मार्ट के तहत की जा रही है। राज्य के आठ जिलों में रांची, हजारीबाग, dumka, गिरिडीह, रामगढ़, बोकारो, धनबाद और लोहरदगा के लगभग पचहत्तर स्वयं सहायक समूहों की 550 से अधिक महिलाएँ राखी बनाकर बिक्री कार्य से सीधे तौर पर जुड़कर अपनी उद्यमिता के अवसरों को बढ़ा रही है। अब तक सखी मंडल की प्रशिक्षित दीदियों ने पच्चीस हजार से अधिक आकर्षक राखियाँ बनाई है। संबंधित जिलों के पलास मार्ट एवं पलास प्रदर्शनी सह बिक्री काउंटर के माध्यम से जिला व प्रखंड स्तर पर बिक्री भी की जा रही है। राखी निर्माण की इस पहल से दीदियों की अतिरिक्त आमदनी भी हो रही है। Jharkhand बिहार ने 21 साल पुराना विवाद निपटाया, 40 प्रतिशत बिजली बिहार को मिलेगी। टीवीएनएल का स्वामित्व अब Jharkhand सरकार को हस्तांतरित किया जाएगा। टीवीएनएल की भविष्य में बनने वाली नई इकाई से उत्पादित 40 प्रतिशत बिजली बिहार को दी जाएगी। बिहार सरकार द्वारा अपने हिस्से की बिजली खरीदने से इनकार करने पर Jharkhand सरकार को इस बिजली को दूसरे राज्यों को बेचने का अधिकार होगा। Jharkhand व बिहार के ऊर्जा सचिवों के बीच इस विचार विमर्श के बाद तैयार किए गए समझौते से संबंधित दस्तावेज में इस बात का उल्लेख किया गया है। समझौता पत्र पर 3 अगस्त 2022 को Jharkhand के ऊर्जा विभाग के प्रधान सचिव अविनाश कुमार और बिहार के ऊर्जा विभाग के प्रधान सचिव संजीव हंस ने हस्ताक्षर किए हैं। इस समझौता पत्र को सुप्रीम कोर्ट को सौंप कर बताया गया है कि आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट हो गया है। इसके साथ ही वर्ष 2008 में दायर एसएलपी का भी निष्पादन हो गया है। भाकपा माओवादी की विश्व आदिवासी दिवस पर अपील। नक्सली संगठन भाकपा माओवादी के केंद्रीय कमेटी के प्रवक्ता अभय ने प्रेस विज्ञप्ति जारी किया है। इसमें जल, जंगल, जमीन सशक्तिकरण के लिए आदिवासी जनता के संघर्षों को ऊंचा रखने और विश्व आदिवासी दिवस पर आदिवासियों पर होने वाले अत्याचार के खिलाफ संघर्ष करने का आह्वान किया है। विश्व आदिवासी दिवस के मौके पर नए वन संरक्षण नियम के विरोध में दंडकारण्य और बिहार Jharkhand में आदिवासी जनता के संघर्ष के समर्थन में कार्यक्रमों को आयोजित करने की अपील की है। उसने आरोप लगाया है कि केंद्र और राज्य सरकार की गलत नीति के तहत आदिवासी जनता की जमीनों को उनसे छीना जा रहा है।
जज उत्तम आनंद हत्याकांड में आजीवन कारावास। धनबाद के अपर जिला एवं सत्र न्यायाधीश अष्टम उत्तम आनंद हत्याकांड में सीबीआई की विशेष न्यायाधीश रजनीकांत पाठक की अदालत ने दोषी राहुल वर्मा एवं लखन वर्मा को आजीवन कारावास की सजा सुनाई। तीस हजार रुपये का जुर्माना भी लगाया। अदालत ने इस मामले की सुनवाई ऑनलाइन की है। आपको बता दें कि 28 जुलाई को उत्तम आनंद की पहली पुण्यतिथि के दिन आरोपियों को दोषी करार दिया गया था। Jharkhand के सरकारी स्कूल की बदहाली पर एक्शन, दो शिक्षक बर्खास्त। Jharkhand के गोड्डा जिले के महगामा के भिखिया चक उत्क्रमित प्राथमिक विद्यालय में बद इंतजामी का वीडियो वायरल होने के बाद आखिरकार स्कूल के शिक्षकों पर शिक्षा विभाग ने कार्रवाई की है। वीडियो वायरल होने के बाद अगले ही दिन स्कूल के दो सहायक अध्यापक मोहम्मद तमीजुद्दीन व मोहम्मद रफीक को बर्खास्त कर दिया गया है। इसके साथ ही बीईओ हरिप्रसाद ठाकुर ने विद्यालय प्रबंधन समिति को भंग करने का निर्देश दिया। तत्काल स्कूल में बगल के जटामा विद्यालय के शिक्षक को प्रतिनियुक्त किया गया है। आपको बता दें कि स्कूल में बद इंतजामी का वीडियो गांव का ही बच्चा सरफराज ने वायरल किया था। Jharkhand में अफ्रीकन स्वाइन फीवर का कहर, रांची में 100 सूअरों की मौत से अलर्ट जारी। रांची के आसपास के क्षेत्रों में सूअरों की अचानक मौत हो रही है। अब तक 100 से अधिक सूअरों की मौत हो चुकी है। पशु चिकित्सक भी सूअरों की मौत के कारणों की पहचान नहीं कर पा रहे हैं। हालांकि सूअरों में अफ्रीकन स्वाइन फीवर के लक्षण देखे हैं। 100 से अधिक सूअरों की मौत होने के बाद पशुपालन निदेशालय ने सभी जिलों को अलर्ट जारी करते हुए आवश्यक एहतियात कदम उठाने को कहा है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन दिल्ली पहुंचे, मंत्रिमंडल में फेरबदल। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन इस समय नई दिल्ली में मौजूद हैं। उनके दिल्ली दौरे को देखते हुए मंत्रिमंडल में फेरबदल की अटकलें तेज हो गई है। उल्लेखनीय है कि कांग्रेस कोटे के चार में से तीन मंत्रियों को बदलने को लेकर कांग्रेस आलाकमान सहमत है। बता दें, दिल्ली दौरे के क्रम में उनकी मुलाकात कांग्रेस के वरीय नेताओं से हो सकती है। वे तीन कांग्रेस विधायकों की कोलकाता में गिरफ्तारी और उसके बाद की राजनीतिक परिस्थितियों से भी पार्टी नेताओं को अवगत कराएंगे। धन्यवाद।